तो देख सकते हो कि हम बना रहे हैं बहुत टेस्टी, बहुत यमी और साथ में हेल्दी तो है ही सही, लेकिन बहुत सी ना एकदम ऑथेंटिक वाली रेसिपी बेदम की पूड़ी। ये रेसिपी आपको बनाना एक बार आ गई तो आप हर बार जब भी कुछ चटपटा खाने का मन करेगा तो यही रेसिपी इंजॉय करोगे। तो चलिए, आप सबका स्वागत है वर्षा की स्मार्ट रसोई में और आज हम बनाएँगे बहुत हेल्दी रेसिपी। इसके लिए मैंने दो घंटे मूंग दाल को सोक कर लिया, फिर एक ब्लेंडर जार में डाल दिया है। साथ में लहसुन की दो कलियाँ और दो हरी मिर्च डाल दी है। अच्छे से इसका पेस्ट बना लेंगे और इस पेस्ट के अंदर हम थोड़ी से मसाले, जैसे कि आधा कप के करीब पहले तो सूजी, एक चम्मच के करीब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कड़ी पत्ता, साथ ही साथ इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच के करीब जवैन, दो चुटकी हींग, एक चम्मच के करीब सौंफ और साथ साथ में इसमें बेसिक मसाले जैसे एक चम्मच लाल मिर्च, नमक और सूखा धनिया इसमें हम डाल देंगे। और साथ ही साथ में ना इसमें नमक आप स्वाद अनुसार ऐड कीजिए और इसमें ना आप मैदा भी डाल सकते हो, लेकिन मैं आटे से बना रही हूँ, बहुत हेल्दी बनेगी। तो यहाँ पे एक कप के करीब अब आटा डाल देंगे और आटा डालने के बाद फिर इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे उतना गूंदना है कि देख लीजिए कि इसका आटा लग जाए। अगर आपको पानी कम लग रहा है तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हो और इसको अच्छे तरीके से गूंद लेना है। तो इसका अब हम लगा देंगे आटा, थोड़ा सा पानी कम लग रहा था वो डाल देंगे और अच्छे से ना इसका आटा गूंद लेंगे। थोड़ा सा ना इसमें आप चाहो तो ऑयल या घी भी लगा सकते हो जिससे कि ये चिपचिपा ना हो। और अब अच्छे तरीके से मिक्स करके गूंद लेंगे और ये हमारा आटा रेडी है। अब आटा रेडी है तो बस सिंपल तरीके से हमने इसकी छोटी छोटी सी ना गोल लोइयाँ बना देनी है। तो यहाँ पे आटा तैयार है, लोइयाँ बना के उसको बेल लेंगे। ये देखिए पूड़ी की तरह हम बेल लेंगे और इसे गर्मा गर्म तेल में ना फ्राई कर देंगे दोनों साइड से क्रिस्पी ब्राउन होने तक। और ये हमारी टेस्टी यमी सी पूड़ियाँ बनके रेडी है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो आपको पता है क्या करना है। फटाफट से जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और ये मस्त खस्ता पूड़ियाँ एंजॉय कीजिए और अपने परिवार वालों के साथ हेल्दी खाइए।